270 गई तो खून की नदिया बैजाएगी राहुल बाबा धारा 370 गए 6 साल ओगे 6 साल खून की नदिया चोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिंमत नहीं है कंकर चलाने पर अबे चुन कर आए हैं कॉंग्रेश पार्टी ने डिमांड सरू करी कस्मीर में कि धारा 370 वापिस चाहिए राहुल बाबा ये तमार की भूमिस पर से मैं कहता हूँ आप तो क्या आपकी चार पिडिया भी आएगी धारा 370 वापिस नहीं आ सकती भायो बेनो इन्होंने देश को आतंकवाद और नकसलवाद की बेट पर चट पूरा जारकन सालों तक नकसलवाद में डुबा रहा मोदी जी ही है जिनोंने जारकन से नकसलवादी और नकसलवाद दोनों को खतम करने का का अमित्शा देश नकसलवाद की अमित्शा अमित्शा देश नकसलवाद आसे नकसलवाद दोने पर रहाद की सकता है क्या जरा जोर से बोलो डाल सकता है ट्रांसपोर्मर चाहिए ना चाहिए या नहीं चाहिए ये मोदी जिनने 4 लाग करोड रुपया भेजा सीजा आपके घर में आ सकता है क्या आपके लिए विकार पहुचने के लिए ट्रांसपोर्मर चाहिए ये जर्खन की सरकार है मन्त की सरकार है ट्रांसपोर्मर है मगर ट्रांसपोर्मर जल गया है अब मुझे बताओ ट्रांसपोर्मर जल जाए तो क्या करते है वही अरे जोर से बोलो ट्रांसपोर्मर जल जाए त क्या करते हैं बदलना नहीं है उखार कर फेट तो एमन सोरेन की सरकार को और नरेंद्र मोदी के नेत्र तुमें NDA की भाजब की जदयू की सरकार बनाएं भाईयो बेनो मुझे बताओ इस सरकार को क्या आप बढ़लेंगे अरे जोर से बोलो बढ़लेंगे गैस सिलिंडर पर बटन दबाएंगे हमारे गोपाल कुष्णा पाता जिताएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाएए उठाएए दोनों हाथ विजाई के संकल्प की मुठी बीचे और प्रचन्दा वाद से बोलिए बारत मता की जाए वन दे जाए श्री राम जाए श्री राम जाए श्री राम सारे तमाड़ वालो को Home Minister Amit Shah there speaking and campaigning in Jharkandah says it's time that the Soran government in Jharkandah is thrown away. Amit Shah Union Home Minister also spoke about Article 370 and how it has led to peace in the region. He also said nobody can bring back Article 370. Amit Shah there campaigning very strongly for the Narendra Modi government to be back in Jharkandah and also said Jharkandah has been engulfed in Naxalism. Modi government took out Jharkandah from this menace. It is time to bring back the Modi Sarkar in Jharkand. Amit Shah speaking about Jharkandah being engulfed with Naxalism. He says nobody can bring back Article 370. He slams the Hemansurand government and says it's time for the Sarkar, Modi Sarkar, to be brought back.